आपको त्राम दिलाना पड़ता है. Thank you very much. Thank you. Thank you. Professor Manoj Chha. शुक्रिया मैडम, शुक्रिया आपके वहाँ होने के लिए भी, बस मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहूंगा, कि इतिहास में संसदिय लोकतंत्र के इतिहास में ऐसे छणा आते हैं, जब ये कहना मुश्किल हो जाता है, जो मीडिया के लोग पूछते हैं बाहर, आइस और नोस, ये मसला येस और नो का नहीं है, मानियोब सभापती जी, ये मसला हमारे देश की तारीख से जुरा हुआ है, ये मसला इस बात से जुरा हुआ है, जो प्रधान मंत्री जी ने अभी बीते दिनों, सेंट्रल हॉल में कहा था, क्यान्वस बड़ा होगा, आकृती बड़ी होगी, बड़ा क्यान्वस है, लेकिन आकृती छोटी गड़ी जा रही है, और ये इतिहास स्मरन करेगा, ये मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, अब नारी शक्ती वंदन अधिनियम, मुरी तु समझ में नहीं आया, कि ये लेजिसलेशन है, या किसी तरह का धार्मी गरंथ की, एक उसका सिर्शक है, क्योंकि बच्पन से पढ़ता आया इस देश में, जब आपकी सरकार, बीजेपी की सरकार नहीं थी, जत्र नारियस्तू पुजियन ते, रमन ते तत्र देवता, पता नहीं देवता रम करते हैं की नहीं, लेकिन हमने इस लोग के बावजूद, महलाओं का मॉलस्टेशन देखा, घरे लुहिंसा देखी, सबसे ज़्यादा रेप, परिवार नम की संस्ता में देखा, जिसका आकड़ा खुद सरकार देती है, तो मुझको लगता है ये जो बीरोदाबासी, चडितर है हमारे देश का, इस बीरोदाबासी चडितर पर भी बात होनी चाहिए, आज काफी सारी महिलाएं हैं, पत्रकार भी इस दर्शक दिर्गा में, इनको भी ये कहना चाहता हूँ, कि हमारे कुछ सरोकार है, इस देश में ऐसा नहीं चल सकता, कि एक तरफ ये श्लोक पढ़ा जाए, और दूसरी तरफ, हम उस जुबान को छोड़ दे, जो संविधान से आती है, मैडम, संविधान, राइट्स की बात करता है, अधिकार की, हमारी वोकैबलरी को क्या होता जा रहा है, अधिकार दया किश्रेनी में नहीं आएगा, लेकिन पूरा का पूरा जो टेक्स्चर देखता हूँ, वो दया किश्रेनी में बात होती है, अधिकारों की बात कभी दया से नहीं होगी, मानिये, डेप्टी चेर्मन, मैम, चेर्परसन, मैम, सॉरी, आज़ पर दे डिलिमिटेशन कमिशन, 2008, हमारे पास जो सीट्स हैं, 412 जेनरल सीट्स, 84 एसीज, 47 एस्टीज, अब हम क्या कर रहे हैं इस बिल के मादियम से, 84 और 47 के अंदर वन थर्ड कर रहे हैं, क्या यह अन्याय नहीं है, एक्जिस्टिंग सीट्स में नहीं, जो 33 परसंट आ रहा है, उसके अंदर, जिसका आकड़ा अभी के हिसाब से, 136 सीट बैठता है, उसमें, SC, ST और OBC की वेवस्टा हो, क्योंकि देखिए, मैं आपके मादियम से कहूं, हर महिला के, वो बहुत मुश्किल से, आगे पढ़ना पड़ता है, यह आप भी जांकिये, और खास करके, पिछडे वर्गों की महलाएं, अनुस्ची जाती, जन जाती की महलाएं, उनका डेप्रिवेशन और वल्नेरिबिलिटी, बाकियों से ज़्यादा होती, हैंड होल्डिंग करने के लिए कोई नहीं होता है, हैंड होल्डिंग करने के लिए कोई नहीं होता है, अगर आप पहुँची, तो बिना हैंड होल्डिंग के, लेकिन उन पिछडे जाती की महलाओं का क्या, जिनके हैंड होल्डिंग के लिए, ना हमारे धर्म गरंथों में कोई ब्यवस्ता है, और ना आज की समकालीन बाचीत में कोई ब्यवस्ता है, रिटॉरिकली हम कुछ भी कह दें, मेरा सिर्फ आपके माध्यम से कहना होगा, कि हमारी पार्टी, आज मैं समरन कर रहा हूँ, हमारे राष्ट्य अध्यक्ष लालु प्रसाद यादब जी, भगवतिया देवी कई लोग जानते होंगे, पत्थर तोरने वाली महिला थी, पत्थर तोरने वाली हमना सहबो गाली भाईया, हमना सहबो गाली, वहां से गया से निकल करके, वो संसत तक पहुची, क्या उसके बाद भगवतिया देवी आप आईं, भुलंदे भी आप आईं, वो इसलिए नहीं आप आईं, कि हम आपको दोश नहीं देते हैं, हमारी वेवस्थाए संबेदन शुन्य है, मैं तो आग्रह करूँगा तमाम सात्यों को, आप किसी भी दल में हो, आज एक बार उससे बाहर निकल करके सोचिए, ये इतिहासिक च्छन, सचमुच इतिहासिक होगा, अगर हमने आज इतिहास को ब्यापक कैनवस पर देखा, जो प्रधान मंत्री जी कहते हैं, और प्रधान मंत्री जी की कत्री और करनी में फासला नहीं होना चाहिए, और यह फासला इसलिए नहीं होना चाहिए कि बड़े दूर फासले पे लोग खड़े हैं अत्य पिछडी जातियों के लोग मैडम आप अगर आपके माध्यम से मेरी बात पहुँच रही हो तो आज मैं आगरह करूँगा तमाम साथियों से चिंता ना करिये डली विप की डली विप समाज की ववस्था पे भाड़ी होना चाहिए इसलिए मैंने कहा समर्थन विरोध नहीं आज भी मौका है इसको सेलेक्ट कमिटी में भेज करके S.C.S.T. और O.B.C.S. को O.B.C.S. को इंकॉर्पोरेट किया जाए नहीं आज आज आप हम नहीं करेंगे हम इतिहासी गुनहगार होंगे मैं यकीन के साथ कहता हूँ बाहर लोग वाच कर रहे हैं कहेंगे कि तुमने क्या किया यह यह विवस्था ऐसे नहीं बदली जाती है तो मैं आपसे आगरह करूंगा आपके माध्यम से कि अपने दाइरों से अलग हो करके आप जब O.B.C.S. की बात करते हैं तो यह रेटारिक से आगे बढ़ना चाहिए हमारी चिंताओं में आना चाहिए यह नहीं होगा कि बाबा साथ भीम रहाओं अमबेद कर को माला भी पहनाए और उनकी बात को आत्मसाथ मा करें यह जो फरक हमारे इसमें आ रहा है इसे कई तरह के विरोधाभास का जन्म हो रहा है मादम चेर परसन मैं आपको कहूं कि कोटा भी दिन कोटा की जब हम बात करते है तो उसमें एक तर्म आता है जो एक अमेरिकन सिविल राइट एक्टिविस ने 89 में दिया इंटर्सेक्शनालिटी अब यह इंटर्सेक्शनालिटी को क्योंकि मैं हिंदी में बोल रहा हूँ आज मैंने सुभा इसका अनुवाद बहुत धूंडा उसके अनुवाद में एक अनुवाद आया प्रतिच्शेदर इंटर्सेक्शनालिटी का मतलब होता है कि हम हर लेयर की एजेंसीज और उसके अंदर की क्या विधाये हैं उसके आधार पर अपना चड़ित्र एफ़मेटिव एक्शन प्रोग्राम को ये देखना होगा जो खास करके वंचित समाज की महला आया है मैं उनके बारे में कहूं आपको एक बार अपना नजरिया साफ करना होगा अगर चश्मा लगाती है सरकार धुब का चश्मा नहीं अगर सचमुच का चश्मा लगाती है तो उसके पावर बदलिए उसको साफ करिए और ये तै करिए कि आज जब हम यहाँ से उठें तो एक कमिट्मेंट दें OBC वर्क को और ये मैं बार बार दूरा रहा हूं कि 33% को एक्जिस्टिंग में मत इंकॉर्परेट कीजिए इस शुड़ बी सेपरेट नई विवस्था में नया 33% विदाउट टाचिंग ये करिएगा तो करंतिकारी कदम होगा अक्सर हम लोग अपने प्रिविलिजेस को नहीं देखते हैं मेरा सरनेम एक प्रिविलेज है नीरज भाई का सरनेम एक प्रिविलेज है हमारे सरनेम ने हमें प्रिविलेज दिया है उन सरनेम को देखिए जिनके पास ये प्रिविलेज नहीं है मैं ये कहना चाह रहा हूँ मैं चेर परसन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि privilege का जो ब्याकरण है वो खत्मी नहीं हो रहा है मैंने पहले भी सदन में कहा था कि इस देश में शायद there is nothing in name but everything is there in the surname उनके संघर्ष उनका जीवन कठिन लगातार होता जाता है और एक एतिहासिक तथे बताओं 31 में बिगम शेहनवाज और सरोजनी नाइडू ने संविधान बनने से बहुत पुर्व इक्वल रिप्रेजेंटेशन की बात की थे हम कहे कोट के पढ़े हैं 33 पर मेरे तो समझ में नहीं आ रहा कि 33 के साथ क्या रिष्टा है हमारा ये 50 क्यों नहीं हो सकता ये 55 क्यों नहीं हो सकता आपका पूरा का पूरा वर्ग चरीतर बदल जाएगा आप नहीं चाहते हैं कि भगवतिया देवी यहाँ है हमेशा एक खास सरनेम मैं तो बार बार कह रहा हूँ कि जो अलग अलग दलों में भी है अगर वो पहुचे हैं यहां तक अपने संघर्ष से तो उनको आज ये आवश्यकता है उनको ये भरोसा दिलाआ जाए कि ऐसी कोई चीज आगे नहीं होगी सब के लिए खुलेगा आपकी ये जो नई पारलेमेंट है हमारी ये रंगीं जादा होगी इंद्रधन उसमें कई रंग होते हैं हम ये कौन सा बिला रहे हैं जिसमें ब्लैक और वाइट के बाद शेड़् आप ग्रे भी नहीं है अगर हमारा अउदेश डिपेनिंग अफ डिमाकरिसी है तो कदम उस दिशा में बढ़ाने होंगी मैंने पहले भी कहा था कि 2010 में हमारा रिप्रिजेंटेशन देखिए उसमें हमने SC, ST, OBCs and Minorities की बात की थी और हम इसलिए नहीं कर रहे हैं हम चाहते हैं कि वर्ग चरीतर भदले संसद सचोंच में पृतिनिधितर की संस्था बने जिसमें सब के आकार हूँ सब की शकले हूँ ये नहो कि एक प्रभुत्व वर्ग का उस पर हमेशा उस पर चाप रहे अभी जाती का जर्गना कल शाम के बाद मैंचेर परसन मैंचेर परसन अब मैं आपका एटेंशन चाहता हूँ कल शाम के बाद इस देश में लोग सब हमें बिल पास हुआ उससे ज़्यादा इस बात की चर्चा हो रही है OBC के साथ नाइसाफी हुई इस बात की चर्चा हो रही है कि जाती का जर्गना पर क्यो ब्लॉक किया जा रहा है और मैं यह कह रहा हूँ हमारे CM वितिश जी और तेजस्वी जी डेपटी CM उन्हेंने जाती कर सर्वेक्षन कराया 28 अगस्ट को मेरे पास दोनों एफिडेविट है पहली एफिडेविट कौन लेखे गए सरकार तुशार में तक हरे होते हैं सॉलिसिटर जेनरल यह कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट केनोट टू एनी अक्टिविटी लाइक सेंसस और अक्टिविटी अकिन टू सेंसस लेकिन शाम तक जब आप रोर होता है दूसरी एफिडेविट आती है कहती है गलती से वो परेग्राफ लग गया था सरकारें ऐसी गलतियां नहीं करती है यह मानस करवाता है यह प्रेजिडिस्ट माइंड करवाता है मैडम चेर परसन बस बस ज़्यादा नहीं लूँगा मैंने कई संसोधन दिये हैं मैडम चेर परसन मैंने कई संसोधन दिये हैं उन संसोद उनों पर भी सरकार विचार करें हाथ जोड़के कहता हूँ आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा खिरदाय विशाल रखना चाहिए छोटे मन से आप ही के बड़े नेता कह गयते हैं छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता कैनवास पे बड़ी लकिर खीचिये और मैं आखरी में एक बात कहके खतम करूंगा कि गले मिलकर गला दबाने की कोशिश नहूं मैं हम चैर परसन एक मिनट एक कविता लेके आया था उसके पहले गले मिलकर गला ना दबाईए और ये कविता परके खत्म करूंगा और जैहिंद बोल दूँगा ये ओम प्रकाश बालमी की जी का है इसमें जो प्रतीक है वो किसी जाती भी शेश के लिए नहीं है क्योंकि हम सब के अंदर एक ठाकूर है जो न्यालेव में बैठा हुआ है विश्विद्यालेव में बैठा हुआ है संसत की दालीच को वो चेक करता है तो कविता कुछ यूँ है चूला मिट्टी का मिट्टी तालाब की तालाब ठाकूर का भूक रोटी की रोटी बाजरे की बाजार खेत का खेत ठाकूर का बैल ठाकूर का हल ठाकूर का हलकी मूठ पर हतेली अपनी फसल ठाकुर की कुवा ठाकुर का पानी ठाकुर का खेत खलिहन ठाकुर के गली मुहले ठाकुर के फिर अपना क्या गाउं देश सहर और मैं फिर से क्लारिफाई करता हूँ वो ठाकुर मैं भी हूँ वो ठाकुर संसद में हैं वो ठाकुर विश्व स्री एलम